चलिए दोस्तों, आज हम Gamo लीथल का प्रैक्टिकल करके देखेंगे कि उसकी क्या ग्रुपिंग बनती है पी एक्स हंड्रेड से, जिसके अंदर हमारे टेन वॉशर्स एडेड हैं और डिस्टेंस रहेगा हमारा twenty seven metre means eighty nine feet. ये देखिए, ये लिखा हुआ है और हमारा रेगुलर डिस्टेंस है ये, इसलिए हम इसी पे चेक करते हैं। ये देखिए, सामने गाड़ी के पास से हमारा डिस्टेंस रेगुलर है, हम लगभग इसी पे सारी अपनी ग्रुपिंग्स चेक करते हैं। आ जाओ, आपको मोबाइल पकड़ना पड़ेगा। और हमारा सेटअप तो लगभग रेडी है दोस्तों। और ये देखिए, इसके अंदर ये 200 बार की फीलिंग है हमारी। और ये रहे हमारे Gamo लीथल। और हम अभी एक चीज़ और इसमें करके देखेंगे कि टेन वॉशर ऐड करके भी हम क्रोनो टेस्ट भी करके देखेंगे कि क्या ये बताता है या नहीं बताता है, क्योंकि लेड का जो पैलेट था उसका तो एक्यूरेसी बताता था, इसकी भी साथ साथ चेक हो जाएगी अगर बताएगा तो। और सामने यहाँ से वो हमारा ये देखिए, ये हम अभी सामने बना के आए हैं अपना टारगेट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम। तो ये देखिए हमारे ये Gamo लीथल, हम इसके अंदर चार डालते हैं, दो, इसकी ग्रुपिंग भी चेक हो जाएगी और अगर यहाँ रीडिंग बताया तो रीडिंग भी चेक हो जाएगी। टेन वॉशर एडेड है हमारे और 200 बार की हमारी फीलिंग है। तो चलिए इसका सब कुछ चेक करके देख लेते हैं हम कि क्या दिखाता है ये। हाँ, यस। चलिए स्टार्ट। तो चार शॉट चलाने के बाद दोस्तों इसकी एक भी रीडिंग यहाँ पे नहीं आई है। वो शायद इस वजह से कि हम कार्डबोर्ड पे टारगेट कर रहे थे, क्योंकि डायरेक्ट स्टील पे लगना चाहिए तो आवाज़ वापस आएगी जब ये कैलकुलेट करेगा। तो इसने अभी कैलकुलेट नहीं किया। इट मीन्स कि वो हमारा जो कार्डबोर्ड लगा है जिस पे हम एमिंग कर रहे थे, इस वजह से शायद आवाज़ वापस नहीं आई है। तो ये एक बार में अभी हमारा एक ही चीज़ हुई है। और ये देखिए, ये हमारे Gamo लीथल का पैटर्न है। यहाँ हम एम कर रहे थे, एक यहाँ लगा है, दूसरा यहाँ, तीसरा यहाँ और चौथा यहाँ। तो दोस्तों हमारे टेन वॉशर एडेड पे Gamo लीथल भी थोड़ा सा आउट हुए हैं, जो हमारे रिजल्ट के हिसाब से आप देख सकते हैं सामने। ये देखिए एक बार और पास से, ये पहला लगा है, ये हो शायद दूसरा तीसरा जो भी हुआ, ये तीसरा और ये चौथा, ये चार शॉट हमने चलाए हैं।
हमारा पिछला रिज़ल्ट था दोस्तों Gamo लीथल का, यहाँ हम एम कर रहे थे, फ़र्स्ट शॉट यहाँ लगा है, सेकंड यहाँ, थर्ड यहाँ और फोर्थ यहाँ। तो हम अभी ज़रा सा इसका जगह चेंज करके देखते हैं कि ये एक बार और इसकी ग्रुपिंग हम करके देखते हैं। अब इस पॉइंट को लेंगे हम, ये पॉइंट वन है, ये पॉइंट टू है, कि क्या वास्तव में अलग ही हम आउट ही मार रहे हैं या सही मार रहे हैं। अभी भी हमारा सेम टेन वॉशर एडेड है, सेम डिस्टेंस है हमारा एटी एटी नाइन फीट का, ट्वेंटी सेवन मीटर्स का। तो चलिए हम अपनी जगह पे जाते हैं और वहाँ से वीडियो बनाते हैं। ये हमारा सिक्सटी फीट वाला टारगेट है सामने, तो इस पे ना चेक करते हुए हम सामने नाइन्टी फीट वाले पे ले रहे हैं। ये हमारा सेटअप हमने करके रखा हुआ है, इसकी ग्रुपिंग देखते हैं क्या बनती है। पकड़िए, एक पैलेट हमारा गिर चुका है रास्ते में शायद। ये तीन पैलेट से ही हम इसकी ग्रुपिंग देख लेते हैं Gamo लीथल के 5.5 ग्रेन के। इसका प्रेशर दिखा दीजिए 200 बार पे। इसके अंदर टेन वॉशर एडेड है दोस्तों, अभी हमने चेंज नहीं, बहुत सारे Gamo अभी हमारे गिरे हुए हैं, उठाते हैं हम। चलिए, Gamo की बाढ़ आ गई है आज। सामने दिखाइए आप, हम एमिंग करते हैं नए टारगेट पे हमारे। अच्छा सॉरी, लॉक लगी थी। हाँ, सेफ्टी बहुत ज़रूरी है दोस्तों, आप कुछ भी करो इसमें सेफ्टी ज़रूर लगा दिया करो। दिखाइए, वहीं जाके पास में जाके इसकी दिखाता हूँ कि क्या हुआ है। तब तक आप थोड़े से Gamo समेट लो अपने जो गिरे हैं डब्बे में से। चलता रहता है दोस्तों, छोटी मोटी भूल चूक तो होती रहती है गेम में। तो ये देखिए इसका सेकंड टाइम में क्या रिज़ल्ट आया है। हम फर्स्ट टाइम भी कर चुके हैं इसका। ये देखिए, पहले हमने जब चलाए थे तो ये वन टू थ्री और फोर चल लगे थे। फिर हम जब इसे एम कर रहे हैं तो दो तो बिल्कुल यहाँ आए हैं और तीसरा ये देखिए यहाँ आके लगा है। ये देखिए ये तीसरा यहाँ आके लगा है। तो लीथल आउट क्यों हुआ, अब ये बात तो परे है समझ के कि क्यों आउट हुआ है। फिर भी ये दो बार का रिजल्ट है हमारे, हम एक बार में डिसीजन लेके इसको फाइनल नहीं किया हमने। और अभी हमने इसको रिकवरी भी किया है नीचे से, ये देखिए ये रहा। और ये जैकेट पूरी तरह से फट चुका है जैकेट, इसका आगे का वो भी पड़ा होगा, ये रहा जी, ये रहा।
ये देखिए, ये रिकवर भी हुए हैं। एक तो जैसा था वैसा ही रिकवर हुआ है, थोड़ा सा जैकेट फटा है और दूसरे का भी जैकेट फटा है और वो उसका लेड भी बाहर आ गया और बैंड भी हुआ है ये। ये आगे से बैंड भी हुआ है मतलब ये यूज़ नहीं होगा डबल से, ये चलने लायक नहीं है, इसका मत्था ख़राब हो गया है। ये देखिए जैकेट और भी पड़े हैं यहाँ पे तो और भी पड़े होंगे ऐसे यहाँ पे।